इसमें चल रहा है तिरंगे के नाम पर और वो भारत की 70 पार्टी चलवा रही है और इस तिरंगे का जो सबसे बड़ा ओर्डर दिया गया है वो एक बंगाल की कंपणी है जिसका मालिक है सलाउदीन नाम का एक मुसल्मान इसमें चल रहा है तिरंगे के नाम पर और वो भारत की 70 पार्टी चलवा रही है और इस तिरंगे का जो सबसे बड़ा ओर्डर दिया गया है वो एक बंगाल की कंपणी है जिसका मालिक है सलाउदीन नाम का एक मुसल्मान उसको यह ओर्डर दिया गया है दुनिया के सबसे बड़े पाकण्डी अगर कोई है तो वो हिंदू है शामी जिस दुनिया के सबसे बड़े पाकण्डी है तो हिंदू है हिंदूों के दलाल जो बात करते हैं वो मुशलमानों के आर्थिक वहिसकार की बात करते है मुशलमानों का आर्थिक वहिसकार करना चाहिए और जब इनकी सरकार बच जाती है तो सरकारी खेंगे भी मुसल्मानों को देते हैं सबी समझ ले हो ना कितना वड़ा सवियंत्र है हिंदूों के खिलाब हिंदूों बाइसकार करो इस अभियान का अगर खिंदा रहना है तो मुसल्मान को पैसे देने वाले इस तिरंगा अभियान का बाइसकार करो अगर अपने घर में तिरंगा लगाना है तो कोई पुराना तिरंगा ढूड़ो अपने घर में लगाओ लेकिन इस तरह से सलाहुद्दीन को एक भी पैसा मत दो एक भी पैसा मत दो सलाहुद्दीन को और इन देताओं को समझ सिखाओ कि ये तुमारे पहते पर मुसल्मानों को अमीर बनाकर तुमारे बच्चों की हत्या का इंजाम नहीं कर सकते सबी लोगों से मेरा नुरोद है किसी भी मुसल्मान के पास जब हिंदू का कैसा जाता है तो वो जहाद के लिए जगाभ देता है और वही जगाँ तुमारे उद तुमारे बच्चों के कतल के काम आती है इन धोके बाजों की बातों मत बदना अगर तिरंगा रहने तो तिरंगे का ही भाहिसकार करो क्योंकि इस तिरंगे ने तुम्हे बर्वाद कर दिया है हर हिंदू के गर पर हमेगा भगवाद वज होना चाहिए ये कहते हैं